आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello Friends, यहाँ पर एक प्रश्ण दिया हुआ है इलर्जी रोग का क्या कारण है आईए गाईज इस प्रश्ण के बारे में डिस्कस कर लेते हैं इलर्जी रोग का क्या कारण है इससे पहले में यह जानते हैं कि इलर्जी क्या होती है आईए देखते हैं एलर्जी आपने सुना होगा लोगों को बात करते हुए कि मुझे इस चीज से एलर्जी है, मुझे इस चीज से एलर्जी है, तो एलर्जी एक्षिली होता क्या है, एलर्जी जो होती है, ये हमारे प्रतिरच्छा तंत्र की किसी बाहरी हानिकार पदार्थ के प्रति अतिसम वे जाती है लेकिन हमारी बोडी किसी एक पर्टिक्लर चीज के लिए ज्यादा रिस्पॉंस कर दीती है तो हो क्या होता है एलर्जी और जो यह जो एलर्जी है वो मनुश में बिन रोगों का कारण बनती है आई यह लिखते हैं इसके बारे में एलर्जी हमारे प्रतिरच्छा तंत्र की प्रतिरच्छा तंत्र की किसी बाहरी किसी बाहरी हानिकारक पदार्थ के प्रति अति संबेदन सीलता है इसको हाइपर सेंसिटिविटी बोलते हैं अति संबेदन सीलता है यह होती है एलर्जी जो की मनुश्यों में भिन रोगों का भिन रोगों का कारण बनती है रोगों का कारण बनती है अब देखते हैं कि इसका कारण क्या है अलर्जी का कारण कारण देख लेते हैं इसके दो कारण है मुख्यता पहला है अनुवांसिक अनुवांसिक मतलब जैसे कि माता पिता को कोई बीमारी ऐसी है जो बच्चों में आ जाती है दूसरा है वातवर्णी कारण वातवर्णी कारण अनुवांसिक कारण जो होते है वो स्थाई होते है वो बच्च आ अफेक्टिड नहीं होते है बातवर्ण में जो कुछ भी पाया जाता है तो ये दो कारण थे कारण यह जो हमारा प्रश्न था एलर्जी, रूप का क्या कारण है I hope आपको समझ आ गया होगा कारण इसके यह दो है अनुवान्शिक और वाता वर्णी है I hope यह प्रश्न आपको समझ आया होगा Thank you guys